नमस्कर, क्लास 10 एद्बास माथमेटिक्स और रिलेशन और सेप्टर एटा क्वेशन आशीले क्वेशन टो होलजे, लेट L भीदा सेट अफ ओल लाइन इने प्लेन एक होन प्लेन ओट L होई से, जीमान लाइनासे सोबोर एटा सेट होई और भीदा रिलेशन इन L, डिफाइन एज, आर लोर रिलेशन होई, एने के डिफाइन कोरी से R2 L1, L2, साच देर L1 इस परपेंडिकुलर तो L2, मने एने को एटा रिलेशन और माज़ तुमार L1 एन L2 हुमायाँ चाच देर L1 तो L2 परपेंडिकुलर होई सोरेल, R is symmetric but neither reflexive nor transitive R to symmetric हिसापे डेखा बोलागे, किन्टो ही transitive और reflexive न होई गोधिके एक कोईशन तो कोड़ागो तुमालों के symmetric, transitive और reflexive relation और details तो जाननी बोलागी पो जीटोर पोल मूर अल्री बहुर केटा भीडियो आसे तुमालों के हीकिनी कोईशा गोधिका इमी direct answer होजाम, फर्स तो तो आमी reflexive होजाम, की कोईशाइसे, R is not reflexive R केटेवा reflexive होब होई नहीं, reflexive मने की, same line should be perpendicular to same line मने L1, L1 और लगर perpendicular होब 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 हो, L2, L2 और लगर perpendicular होब होब हो, similarly L3, L3 और लगर perpendicular होब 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 हो symmetric टो के नहीं होब हो, okay, so यह कीको से, L1 और L2 और L2 is not belongs to R, L1, L1 तो केटेवा टमा R भीटो ठाकी भुए नहीं होब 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 हो, कानी इतो हीटो लोगर सेम लाइन इस not perpendicular to this, to the line itself, now R is symmetric, symmetric टो के नहीं हो, L1 और L2 belongs to R, जितो में अलडि़ी according equation असे, so L1 is perpendicular to L2, diagram तो स्वा, L1 is perpendicular to L2, similarly L2 is perpendicular to L1, L1 L2 perpendicular हो, L2 L1 और perpendicular हो, symmetric माने कि, माने A B जोड़ी perpendicular हो, B A और perpendicular हो बो लगी पो, हे condition दो सेटेस्पाइ होचे नहें, होई से, each line is perpendicular to other line, and that other line is also perpendicular to the chain line, so कि हो L1 is perpendicular to L2, L2 is perpendicular to L1, so की पालो हमी L1 minus, sorry, L2, L1 belongs to R, टार मने L1 और L2 जोटे आरोथ थाके, then L2 और L1 और आरोथ थाके, then it is symmetric, गोटिके symmetric कोर कॉंडिशन तो होए, गोटिके R एटा symmetric relationship होलू. Now, आमी की कोरिलू दूटा पालू, symmetric कोरिलू, symmetric होयबली प्रोब होल, reflexive नहों होबली प्रोब होल, now we have to probe for transitive. So, R is not transitive, transitive पर कथा तो होल, ये तो एटा तो बार theoretically लिखी बोलेगी होलू. है ला इन्टो साबा, इन्दीद, if L1 और आरोथ पर्पेंडिकुलार तो L2, L1 जोटी L2 पर्पेंडिकुलार होए, and L2 is perpendicular to L3, L2 किंटो L3 perpendicular होगो, किंटो L1 कें ने भर भीटः perpendicular to L3, ये तो L1 और L3 पर्लेल लाइने होसे perpendicular होगो होने, तार मने की A, B लो जोटी relation होए, B, C लोगो जोटी relation होए, और A और सीरो relation ठाकी बोलेगी होगो, कि हो से L1 लोगोर L2 जोडी perpendicular relation सेटिस्फाय होगोरी से, L2 जोगोर L3 लोगोर पर्पेंडिकुलार रिलेशन सेटिस्फाय होगोरी से, that means L1 और L3 लोगोर कोई भोला गिवा, But it is not possible, कार माज़ लाइन टूस्वा दागाम दो देखे लेगोंगों बाभा, याद L1 and L3 is not perpendicular, they are parallel, in fact L1 and L3 are parallel, that is L1, L2 belongs to R, L2, L3 belongs to R, but L1 and L2 is not belongs to R, so L1 and L3, L1 and L3, L1 and L3 केटी R अरोग भीटोट नो होले, मा अकुर्बाग गोड़ी सो A जोटी B होए, B जोटी C होए, ती तहाले A C होब लागी बागी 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 आजी वीडियो दिमान कीने, ठैंक्यो